नुज एद लाइन्स आग पर है से अम्रिट से बाउज बाउज बाई शीएच चेट ब्रोटी तुद हलाएर प्राण नुज एटीन ओर प्रधान मंत्री नारेंदर मोधीर एक्स्थूजिव हाई ख्याद कार कंग्रेज़र निर्बासनी एस्टाहर रता से मुस्लिम लिगर साथ कंग्रेज़र उत्तरा धिकार कार अर हमाज अर्थनोटीक जोरी पक्लोई मोधीर गुर्टपूर्णा मंत्रभ्य काईलोई निखा ना बचा निउस एटी नर्ख़म नोथ इस्टाथ हम प्रसार होब मोधीर एक्स्थूजिव हाई ख्याद कार कालो अर्खमोलोई केंडर ग्रिह मंत्री अमिट शाह भाग लब निर्बासनी प्रसार ग्वाहतीर प्राठी भीजूली कोलीता मेधिर होई कोरीब प्रसार साइकल फैक्टरीर परा लालगोने सोलोए दुई किलो मिटार जुडा रोध्शो रंखल लप केंडर मंत्री गोरा किये मुख्य मंत्री डक्र इमांत विस्थोहर्मा धाराबाहिक निर्बासनी प्रसार पुक्राचार हमोस्थी तिनी ठाइ मुख्य मंत्री बीजो हंकलप जात्रा काजल गाव पर्भत छोडा गुषायिकाव उपपेलर प्राथी जयान्ट बसमोटारी होई माराथन प्रसार मुख्य मंत्री तुट्या परजियर सारी हमोस्टिर दिमिता हमोस्टिते जोई हुपब बीजेपी मिट्रोचितर प्राठी धुपुरी थप अधिनी कुनिया प्रतित अन्दिता पक्राजर निर्बासनी प्रसार भीजान और माज़ती हुखना मिठ्यमंत्रीर बीजेपी यूपी पीएल और मिट्रटार बावे बोरोलेंड़ धिरास कोई से हांती बुली मंतर्प्राइबुद्या पर जिया निर्बासन और प्रमे उत्तप्त होई पुरिसे धूबरी लुक महानगरी लालकुनेसर श्री रामर पोस्टार और कोला रंग हनाक केंड्र कोरी तिप्र उत्तप्त पुरिसेती मुखत कोला रंग हानी एकांखलुका उत्ताल प्रतिबाद सब्मेश कंटा भीटर दोस्कृटिकारी कराक्त नो कोरीले पाठ अपरुधर हुंकार महानगरी लालकुनेसर श्री रामर पोस्टार और कोला रंग हनाक कोला रंग हानी एकांग है महानगरी लालकुनेसर श्री रंग हानी एकांग हानी एकांग है महानगरी लालकुनेसर श्री रंग हानी लालकुनेसर श्री रंग है महानगरी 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 रंग है महानगरी लालकुनेसर श्री रंग है महानगरी लालकुनेसर श्री रंग है मुझे लालकुनेसर श्री रंग है तो मुझे लगा कि मिडिया चौक जाएगा जो एनालिसिस करने वाले चौक जाएगे तेकि मुझे लगता भी तो इको सिस्तिम का बड़ा मिली पहर लगता है मुझे सच्चा ही लेकर जाना पड़ेगा मैंने काफी दस दिन हित्यार किया कि देश इस मैनिफिस्टों में जो बुराइया है उसको कोई-कोई कि निस्पक्त तरिके से आता है तो अच्छा है आखिर कर मुझे मजबूरन यह सच्चाहिया लेकर क्या आदे पड़े आप देखे साब और उनके एक महासाई ने अमेरिका में इंटर्यू के दिया जी इनरेटन्स टैक्स तो इनरेटन्स टैक्स की बात ले आए है पच्च्वन परसंट टैक्स आपकी प्रोपर्टी अब अब मैं विकास और विरासत की बात कर रहा हूं यह विरासत की बात करते हैं तो मैं अर्वेल रिडिविश्टिविशन की बात करते हैं और उनके आज तक का इतिहां से वो करेंगे क्या तो फिर मेरी जिम्मेवरी इट्सा मेरी रिस्पोंसिबिलिटी हैं कि मैं देश वास्यों को बताऊं कि भी यह इज दिशा में ले जा रहे हैं अब आप तेजिए जाना ने जाना जनता जनान का हरता हैं लेकिन मेरा दाइत्व बनता है कि तर्थे वा अधार पर उनकी हखिकों तो अधार पर मुझे बताना से जिए तो मैं बता रहा हूं दो हजार चे का एक वीडियो जो वाइरल हो रहा है इसमें मनमोहन सिंगी ने कहा है कि गरीब लोग करीब मुसल्मानों का पहला अधिकार रिसोर्स पर है यह उन्होंने साफ का है आपने उसको मैंनिफेस्टों में भी एबात पॉइंट आउट की है कि OBC का OBC रेजर्वेशन का जो है पार्ट लेकर वो मुसल्मानों को दे दिना चाहेंगे और 2004-2014 के बीच में उन्होंने चार-पांच बर ऐसा करने की कोशिश की भी है अरे भाई यह तो बड़ा इंट्रेस्टिन सवाल आपने पूचा है जरा मेरा जवाब लंबा हो जाएगा लेगे देश के लिए मुझे बताना पड़ेगा बताईगा आप कॉंग्रेट का इतियार देते हुए नब्बे के दसक से यह मांग उठी है देश में समाज का एक बहुत बड़ा तप्पा है जिसको लगता था कि हमारे लिए कुछ होना चाहिए उसके लिए अंदोलन हुए है नब्बे से पहले कॉंग्रेस ने पूरी तरह इस बात को खरिश कर दिया उसका विरोध किया उसको दबाने की कोशिश किया यहने नब्बे के पहले कॉंगा दसक है फिर उनको जितनी भी कमिशन बने जितनी कमिटिया बनाई उसके भी रिपोर्ट्स ओबी सी के विचार के प्रक्ष में आने लगे अब उनके छे भारोसे कोगी वो नकारते रहें रिजयक करते रहें दबाते रहें नब्बे के दसक में उनको लगा भी अभी सको जरा उनकी वोट बैंक की राजलिती के अनुसार उसको टन दिया जाए उनको पहला पाप के क्या नाइंटीज के दसक में करना ठका में उनको ने धर्म के आधार पर आपको याद होगा करनाटर के में उन्होंने धर्म के आधार पर मुसल्मानों को OBC गोशित कर दिया यानि देश के OBC को नकारना उस विचार को दबाना उस विचार को रिजेक्ट करना लेकिन राजरीती खातर मुसल्मानों को OBC गोशित कर देना केंद्र से कॉंग्रिस गई 2004 तक यह प्लान ठप रहा उनका इरादा पक्का नहीं हुआ 2004 में उफिराए तो आते ही आंद्र में मुस्लिम को OBC कोटा इस देना ताय का लिया मामला कोट में जाके उलज गया अब OBC के 27 परसंट जो आरक्षान में मिला हुआ है भारत के संवसद में दिया है समिधान के मुल्भूत भावना के प्रकाश में दिया हुआ है 27 परसंट सैद लगाने के उन्होंने तैरी करती डाका डालने की कोशिश की है 2006 में National Development Council के मिटिंग हुई जी NDC की मन मोन जी ने बयान पर बहुत बड़ा हंगाम हो गया है 2 साल Congress पूरी छूप रही 2009 के गोश्रापत्र में फिर से इसका जिक्र किया 2011 में Caminate note है इसका 2011 के Caminate note में OBC के 27 परसंट हिस्सा डाका डाल करके उसमें से मुसल्मानों को दे देना उन्होंने तै किया जी 2012 UP चुनाव में भी उन्होंने इसकी एक असफल कोशिश की फाइदा नहीं हुआ 2012 आंद्रा हाइड कॉर्ट ने इसको रिजक कर दिया रद कर दिया कानूनी जज्मेंट आ गया 2014 के गोश्रापतर में भी दर्व के आधार पर आरक्षण की बाद कहीं है जबकि हिंदुस्तान का संविधान जब बना तब तो कोई RSS वाले BJP वाले संविधान सभा में नहीं थे बाबा साब आमजरेकर जेसे लोग बैटे थे पंडिक नरू जेसे बैटे थे साथा अवल्डपाय बैटे थे देश के कई महापुरुष बैटे थे उन सबने लंबे चिंतन के बाद काई किया था कि भारत जैसे देश में धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं दिया जा सकता दोजर चोबीस के चुनाव में आप देख रहे हैं उनका मेनिफेस्टो और मैंने का इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिग की छाप है अने मुस्लिम लिगी नीतिय उन्होंने अपनार शुर किया अब ये जो उन्होंने सित्या बनाई है मुझे बताईए कि देश के लोगों को ये जिस प्रकार से सम्मिधान की दज्जियां उड़ा रहे हैं जिस प्रकार से लोग को बापा साब आमबेड करको अब बानित करते हैं SC, ST के आरक्षन पर भी खत्रा तलवार लटका देते हैं OBC का तो जीना मुश्किल कर देंगे क्या मुझे देश की जनता को प्रसिक्षित करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए मैं सभी जो भी विद्वान लोग हैं जो कलम के धनी हैं जो निस्पक्ष हैं उनका इस दाइत्व बनता हैं कि ऐसे थमाई देश को वो एजुकेट करें सही चीजे बताएं प्रती फलान हुए से कोगनर्सोरिस्ट हराद बुली मौन पर ब्याद निर्बासन और पूर्बे नाश्टन नेट्वर्क और प्रधान मंत्री नरेंडर मोदीर प्रथम्ट एक्स्क्लूजिव हाख्यात कार मेगा हाख्यात कार, आमीं हम पूर्ण हाख्यात कार हम प्रशार करीं आरो नेट्वर्क 18 और होई ए हाख्यात कार ग्रहन कोरी से ग्रूप एडिटर इन चीफ राहुल जोशे इफाले काईलोई निखा नाव बचा, आपनालो कर बाबे आग पुर्ण हाबो आपने लोग पुरा बचाते हैं अपने फैमिली के लिए जब हम उसको अपने इन हेरिटेंस टैक्स की बात की जो हम लोगों की जमा पुंजी है जब हम अपने लोग पुरा बचाते हैं अपने फैमिली के लिए जब हम उसको अपने आने वाली जेनरेशन को देंगे तो उस पर भी टैक्स लगेगा और यह टैक्स बहुत बड़ा टैक्स हो सकता है तो क्या आप कहेंगे कि बीजेपी अगर आएगी तो इस टैक्स को कभी नहीं लागू करेगी भारतिय जनदापार्टी क्या करेगी हमारे मेनिफेस्टों में साफ हमने लिक करके लाएग वै अब उन्हों है कही सगूपा छोड दिया तो मैं भी जनदा लेके गूँँगा यह सवाल आपके मन में कैसे आजाता है जिये भारती जनतापर्टी की विशारदारा साहब है जी, हम अपनी विशारदारा के आधार पर कारकमों को लेकर के, मैनिफेस्टों को लेकर के देश के सामने जाते हैं, कुरुपा करके ऐसे महासरणों के विशारों को हम परमबत हों के बाएगे। एक national x-ray कराएंगे, बात सिर्फ caste census की नहीं है, जो कि वो करते आए हैं, उस पर भी आपका मत जानना चाहूंगा, बंगर बात वो कहते हैं, इससे आगे है, बात caste की नहीं, बात justice की है, और वो कहते हैं कि हम जो है, एक socio-economic survey लाएंगे, एक institutional survey लाएंगे, और उसमें कि किस जाती और किस वर्क के पास क्या है, कितना धन है, कितनी institutions में भागिदारी है, और उसके basis पर हम इस पूरे system को redistribute करेंगे, इसको आप कैसे दिखते हैं? सबसे पहले तो, इस देश में जो लोग अपने अप्मु राजनिती के एक्षपर्ट मानते हैं, जो लोग देश के उतार चड़ाव को बड़ी बारी किसे अध्यन करते हैं, सबसे पहले उनका दाइक्व हैं, को वो ऐसे लोगों को पूछे, कि जीश परिस्टितियों का वर अपने राज किया भई, यह मुसिबत के जन्म जाता है आपको, और आपने अब तक कि यह बरबादी लाए ही क्यों, पहले उनका जबाप माँगो भई, नमब वान, नमब तू, एक्षर का मटलब क्याएंजी, मतलब हर परिवार में जाना, गर गर चापा मारना, अगर किसी अनाच के डिब्वे में किसी महिला ने अपने गहने चपा के रखे हैं, उसको भी एक्षरे किया जाएगा, उनके गहने ले लियाएंगे, जमीनों का हिसाब किताब किया जाएगा, और फिर उसको रिडिस्ट्रिबूस करेंगे, यह दुनिया में एक माववादी वीचार न करना है, और इसलिए मैनी फैस्टों आने के दस दिन के बाद भी यह जमात आये दिन लिख्था पटी करती है ना उचूप रही है, उनके उनके प्रोटेक्शन में चूप रही है, तम मेलके मेरी जिम्मेवारी बन जाती है, कि देश को जगाना, कि देखिए आपको लूप कि देखिए तरकिव हो लिए, और दूसरा पार्ट है, डॉक्तर मनमौन सिंग की वगिर उनके हर बार कहा है, कि जो भी संपत दियोंगी इस पर पहला अधिदार किसका होगा, तो हिसाब कि दा बोसाब है, वो क्या करना चाहते हैं? भारत और गूरब गुती बिश्चती, यार खन्माल, स्ट्रोंग मने माइथन स्टील अपुनिसायस सूपर प्रामेधीन, राजर भिन्ना प्रांतर अर प्रसंद धुमुहा खिलाब्रिस्टी, तांदब सोलिस एक प्रकार प्रकृतीर, हिलाब्रिस्टीर फला थाय ठाय के बाताओ घरार तीन पाथ, फुटी बिस्टर ख्या खोटी होजे, प्रसंद बताह बोर अपुनार माचते, कोलियाबरद एता भःयंकर पठ डूर खत ना अखंखूरित होल, जोट अल्तो आरो बायकर माचत मुखामुखी हंखर होट, डूई बायक आरो ही गुर्टर भबे आघाध प्राप्त होजे, आहत डूई जनक तता लिके, लोजवा है कोलियाबर महकुमा आओ हमरीक स्थिकी छालो तार भर्टी कुलवा हर। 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 कि अपना गड़ी भांगी लेए अपने डुख पैसा नेखिए अपनी दुख पैसे लेखे अपनी में अपनी माला निमकाने बजार बजावले गवेशिए लेखे लेखे लिए अपनी कट्राव्य अपनी बजाने माला ने अपनी लेखे लेखे सथी आपनी ही अपनी फिवेशिए अपनी जएान ने अपनीुख और लिन लेखे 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 की है Everyday Spices 100% Taste Everyday Spices Best Monotracky बो, भाल कोड़ी, होग लगी बो, आयो चाहूं Everyday Masala आटेस्टी हो भुजो Everyday Spices 100% Taste Everyday Spices Best हुगांध रोंगारू, हुआत खाती Everyday Zivhat दिये आसल जुटी Everyday Spices 100% Taste Text Headlines आग बढ़ाय से Everyday Masala आग बढ़ाय से जुटी आग बढ़ाय से जुटी आग रोंगारू आग बढ़ाय से जुटी आग भाप भुटी